क्वेश्चन नंबर वन है, संविधान सभा के चुनाव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, सदस्यों का चुनाव सार्वभौमिक मताधिकार के आधार पर चुना गया और जो है मुस्लिम लीग ने इसका बहिष्कार किया, किसका? संविधान सभा का, और समाजवादियों ने इसका समर्थन किया। कौन सा करेक्ट है इसमें? सदस्यों को सार्वभौमिक मताधिकार या वयस्क मताधिकार के आधार पर नहीं चुना गया था। यह प्रश्न बहुत बार पूछते हैं और इस लाइन को जरूर ऐड करते हैं कि संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव सार्वभौमिक मताधिकार के आधार पर या वयस्क मताधिकार के आधार पर। तो गलत है स्टेटमेंट, क्योंकि प्रांतीय सदस्यों द्वारा चुना गया था ना, प्रांतीय संसदों के सदस्यों द्वारा। तो सार्वभौमिक मताधिकार या वयस्क मताधिकार नहीं है यहाँ पर, गलत है। तो जहाँ जहाँ एक है उसको एलिमिनेट कर दो तो इसका आंसर आराम से दो हो जाएगा केवल। समाजवादियों ने इसका समर्थन किया था, ये भी गलत है। मुस्लिम लीग ने इसका विरोध किया था, ये सही है। समाजवादियों ने भी इसका बहिष्कार किया था। तो देखिए, संविधान सभा के सदस्यों को सार्वभौमिक मताधिकार के आधार पर नहीं चुना गया, बल्कि इन्हें प्रांतीय संसदों के सदस्यों द्वारा चुना गया। और प्रांतीय चुनावों में मुस्लिम लीग को अधिकांश आरक्षित सीटें मिली, लेकिन लीग ने सभा का बहिष्कार करना ही उचित समझा और एक अन्य संविधान बनाकर पाकिस्तान की मांग उन्होंने रख दी। प्रारंभ में समाजवादियों ने इसका विरोध किया क्योंकि वे इसे अंग्रेजों की बनाई हुई संस्था मानते थे। इसलिए गलत है तीसरा भी। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के अध्यक्ष थे? देखिए, यहाँ पर ना तो स्थायी की बात हुई है, ना अस्थायी की बात हुई है, और ना ही यहाँ पर सच्चिदानंद सिन्हा का नाम है। तो इसका आसान सा उत्तर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष थे, स्थायी अध्यक्ष थे, जो 11 दिसंबर 1946 को बने थे। और संविधान सभा का अगर प्रथम अध्यक्ष या अस्थायी अध्यक्ष पूछ लिया जाए, 9 दिसंबर 1946 को प्रोफेसर सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को बने doctor Rajendra Prasad. Question number three है, संविधान सभा के सदस्यों में किसका या किनका संबंध प्रशासन से है? इनमें से किन किन का संबंध प्रशासन से है? देखिए, यहाँ बी एन राव और एस एन मुखर्जी जो हैं वो प्रशासन से संबंधित हैं। तो यहाँ आंसर जो हो जाएगा दो और तीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो संविधान निर्माण में दो प्रशासनिक अधिकारियों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इनमें एक थे वी एन राव, जो भारत सरकार के संवैधानिक सलाहकार थे, और दूसरे अधिकारी थे एस एन मुखर्जी। इनकी भूमिका मुख्य योजनाकार की थी। ये जटिल भाषाओं को स्पष्ट विधिक भाषा में व्यक्त करने की क्षमता रखते थे। क्वेश्चन नंबर फोर है, नेहरू ने संविधान सभा के समक्ष उद्देश्य प्रस्ताव कब रखा? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कब रखा? 15 जुलाई 1948 को नहीं रखा, 26 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को भी नहीं रखा, 26 नवंबर 1945 को भी नहीं, 13 दिसंबर 1946 को रखा। कब रखा? 13 दिसंबर 1946। तो 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव रखा, जिसमें स्वतंत्र भारत के संविधान के मूल आदर्शों की रूपरेखा प्रस्तुत की गई। इसमें भारत को एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित किया गया था।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। एक तरफ है अधिनियम, दूसरी तरफ है इसके प्रावधान। 1919 का अधिनियम के सामने लिखा है कार्यपालिका को आंशिक रूप से प्रांतीय विधायिका के प्रति उत्तरदायी बनाया गया और 1935 के सामने लिखा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, और कौन सा इसमें सुमेलित बताना है। देखिए 1935 को तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट बोलते हैं, ये तो करेक्ट है, और बाकी 1919 के अधिनियम जिसको बोलते हैं मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म, कार्यपालिका को आंशिक रूप से प्रांतीय विधायिका के प्रति उत्तरदायी बनाया गया, ये भी करेक्ट है। तो दोनों के दोनों सुमेलित है, तो सी हो जाएगा इसका उत्तर। तो देखिए उपरोक्त सभी युग्म जो है सही सुमेलित हैं। भारत में प्रतिनिधित्व की मांग बढ़ने के साथ ही अंग्रेजों को चरण चरणबद्ध तरीके से संवैधानिक सुधार करने पड़े। प्रांतीय सरकारों में भारतीयों की हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए 1909, 1919 और 1935 के अधिनियम किए गए। यहाँ 1909 को मार्ले मिंटो और 1935 को मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड और 1935 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कहा जाता है। 1919 में कार्यपालिका को आंशिक रूप से प्रांतीय विधायिका के प्रति उत्तरदायी बनाया गया और 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट लाकर उसे पूरी तरह विधायिका के प्रति उत्तरदायी बना दिया गया। तो आंशिक रूप से 1919 में और पूरी तरह से 1935 में। जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव हुए तो 11 में से 8 प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में गवर्नर की सिफारिश पर केंद्र सरकार को राज्य सरकार के सारे अधिकार अपने हाथों में लेने का अधिकार दिया गया है? देखिए यहाँ पूछना चाह रहा है आसान सा कि बात हो रही है यहाँ पर राष्ट्रपति शासन की, मतलब अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट के जो अधिकार हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथों में कब जाते हैं? जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लगता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? थ्री फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। एक सौ दस में तो धन विधेयक है। तो देखिए अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में गवर्नर की सिफारिश पर, गवर्नर की सिफारिश मतलब राज्यपाल की सिफारिश पर केंद्र सरकार को राज्य सरकार के सारे अधिकार अपने हाथों में लेने का अधिकार है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारतीय संविधान में वर्णित सूचियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सूचियों की बात हो रही है, कौन कौन सी सूची हैं? देखिए अनुसूची की बात है तो बारह तो अनुसूची है, यहाँ सूचियों की बात हो रही है तो एक तो केंद्र सूची है, राज्य सूची है और समवर्ती सूची है। तो पहली सूची के विषय केंद्र से संबंधित है तो केंद्र सूची है पहली, तो दूसरी सूची में राज्य से संबंधित विषय सम्मिलित हैं, तो ये तो ऐसे ही करेक्ट हो गए दोनों के दोनों। खनिज पदार्थों के उत्पादन पर उन राज्यों का नियंत्रण होगा जहां उनका उत्पादन होता है। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, तीसरी लाइन स्टेटमेंट ये पूछा जाता है पीसीएस या यूपीएससी के परीक्षाओं में कि खनिज पदार्थ, देखिए जिस स्टेट में भी खनिज पदार्थों का उत्पादन होगा या जिस एरिया में खनिज निकलेगा तो वो उस स्टेट से ना होकर वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में चली जाती है ये सब चीज़ें। तो केंद्र सरकार का हक होगा उस पर, गलत है, तीस तीन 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 को एलिमिनेट कर दो, केवल एक और दो सही होगा यहाँ पर। तो देखिए भारतीय संविधान में तीन सूचियों का वर्णन किया गया है। पहली सूची केंद्र सूची के विषय केंद्र के अधीन है, दूसरी सूची राज्य सूची के विषय राज्य सरकारों के अंतर्गत आते हैं तथा तीसरी सूची है समवर्ती सूची के विषय केंद्र में और राज्य सरकारें दोनों साझा करती हैं इसको। खनिज पदार्थों तथा प्रमुख उद्योगों पर भी केंद्र सरकार को ही नियंत्रण प्रदान किया गया है, राज्य को नहीं।
क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है। एक तरफ है कर और दूसरी तरफ है अधिकार। सीमा शुल्क और कंपनी कर। सीमा शुल्क के लिए यहाँ लिखा केंद्र सरकार, कंपनी कर के लिए लिखा राज्य सरकार। आयकर के लिए केंद्र सरकार और आबकारी के लिए भी केंद्र सरकार। अब बताइए कौन सा सुमेलित है इसमें। देखिए इनकम टैक्स जो आयकर है वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट का, सभी को पता होगा, केंद्र करती है इसको। आबकारी राज्य सरकार का है, तो ये दोनों इसने केंद्र कर दिया तो गलत है ये वाला स्टेटमेंट। सीमा शुल्क सेंट्रल गवर्नमेंट का है, केंद्र सरकार का है, कंपनी कर भी केंद्र सरकार का है। यहाँ एक को केंद्र कर रखा है, दूसरे को राज्य, तो गलत है, दोनों के दोनों गलत है, तो डी हो जाएगा इसका आंसर, एक भी सुमेलित नहीं है। तो देखिए संविधान में राजकोषीय संघवाद की एक जटिल व्यवस्था बनाई गई है। कुछ करों जैसे कि सीमा शुल्क और कंपनी कर से होने वाली आय पर केंद्र का अधिकार घोषित किया गया है तथा कुछ करों जैसे कि आयकर और आबकारी शुल्क को केंद्र एवं राज्यों में बांट दिया गया है, मतलब आयकर को केंद्र में, आबकारी को राज्य में, तथा अन्य स्रोतों से होने वाली आय मतलब जैसे राज्य स्तरीय शुल्क पूरी तरह राज्यों को सौंप दी गई है। इसलिए दोनों के दोनों गलत हैं। उल्लेखनीय है कि राज्य सरकारों को भी अपने स्तर पर कुछ अधिभार और कर वसूलने का जो है अधिकार दिया गया अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट को। उदाहरण के तौर पर देखा जाए तो राज्य जमीन और संपत्ति पर कर लगा सकती हैं, वो बिक्री कर लगा सकती हैं और शराब पर अलग से कर वसूल सकते हैं राज्य की सरकारें। तो यहाँ सीमा शुल्क राज्य केंद्र सरकार का, कंपनी कर भी केंद्र सरकार का और आयकर केंद्र सरकार का, आबकारी हो गया राज्य सरकार का। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हिंदी भारत की है, क्या है? राष्ट्रभाषा, राजभाषा दोनों है या दोनों में से कोई नहीं? देखिए हिंदी भारत की है राजभाषा। तो भाषा समिति ने सुझाव दिया कि देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी भारत की राजकीय भाषा होगी। तो हिंदी भारत की राजभाषा है, राष्ट्रभाषा नहीं है और अभी तक इसको राष्ट्रभाषा का दर्जा मिला नहीं है। तो जहाँ भी अगर दिखे कि राष्ट्रभाषा है तो गलत है, राजभाषा है ये। क्वेश्चन नंबर दस है, भाषा के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। भाषा समिति ने सुझाव दिया कि पहले पंद्रह वर्षों तक सरकारी कामों में अंग्रेजी का इस्तेमाल जारी रहेगा। सभी प्रांतों को हिंदी या अंग्रेजी में काम करने का प्रस्ताव रखा गया है। देखिए पहला तो करेक्ट है यहाँ पर, भाषा समिति ने सुझाव दिया कि पहले पंद्रह वर्षों तक सरकारी कामों में अंग्रेजी का इस्तेमाल जारी रहेगा, ये करेक्ट है। और बाकी सभी प्रांतों को हिंदी या अंग्रेजी में काम करने का प्रस्ताव रखा गया, ये गलत है। देखिए भारत विविधताओं का देश है और नॉर्थ इंडिया में अलग भाषा और दक्षिण भारत में अलग भाषा, तो प्रांतीय भाषाओं की बात हुई थी। सभी प्रांतों को जो है अपनी अपनी प्रांतीय भाषा में काम करने का जो है प्रस्ताव रखा गया था, हिंदी या अंग्रेजी की बात नहीं हुई थी। तो दो गलत है यहाँ पर, केवल एक सही है। तो भाषा समिति ने सुझाव दिया कि देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी भारत की राजकीय भाषा होगी और समिति का मानना था कि हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए हमें धीरे धीरे आगे बढ़ना चाहिए। पहले पंद्रह वर्षों तक सरकारी कामों में अंग्रेजी का इस्तेमाल जारी रहेगा। प्रत्येक प्रांत को अपने कामों के लिए कोई एक क्षेत्रीय भाषा चुनने का अधिकार होगा, न कि हिंदी या अंग्रेजी की बात। उल्लेखनीय है कि संविधान सभा की भाषा समिति ने हिंदी को राष्ट्रभाषा की बजाय राजभाषा कहकर एक सर्वस्वीकृत समाधान पेश करने का प्रयास किया।